में बोलते हैं कि एक गोपाला पीला वाला मेढक होते हैं ना, गोपाला जब बरसात आती है तो वो मेढक निकलते हैं, तो ये तो वो गोपाला वाला मेढक है। श्रवण कुमार निराला सीजनल वर्कर नहीं है, परमानेंट वर्कर है और हर दिन हम जनता के बीच में रहते हैं। पिछला मेरा संघर्ष का इतिहास भी आप देख सकते हैं।
उत्तर प्रदेश में गोरखपुर जनपद की बात करें तो सबसे हॉट सीट मानी जाती है, चाहे विधानसभा हो या लोकसभा हो। अभी अगर देखा जाए तो लोकसभा 2024 का चुनाव की अधिसूचना जारी हो चुकी है और इस क्रम में बांसगांव जो लोकसभा सीट है वो आरक्षित सीट है और कहा यह जा रहा है कि यहाँ पे तीन तीन बार को अगर देखा जाए तो भाजपा के ही कैंडिडेट सांसद रहे हैं। फिलहाल यह राजनीतिक समीकरण है, इस राजनीति में कौन आ जाएगा और कौन कब चला जाएगा इसकी कोई भी गारंटी नहीं ले सकता है। आरक्षित सीट जैसा कि हमने आपको परिचय दिया, तो इसी आरक्षित सीट से श्रवण कुमार निराला जी चुनाव लड़ रहे हैं। आइए हम लोग उनसे पूरी बात देखते हैं। सर, एबी न्यूज़ में आपका स्वागत है।
आपको भी, आपका भी स्वागत है, धन्यवाद आपको।
कैसे कहीं ना कहीं अगर देखा जाए बांसगांव लोकसभा सीट की तो कांग्रेस, सपा और भाजपा तो रही ही है।
जी,
बसपा के अगर कैंडिडेट की बात कही जाए तो बहुत अच्छा फ्लो नहीं रहा, फ्लेवर नहीं रहा। मैं निगेटिव प्रश्न से ही शुरुआत करूंगा, क्या कहेंगे आप?
जैसे आप ये जो कह रहे हैं कि बहुत अच्छा बसपा का फ्लेवर नहीं रहा है, तो आप बांसगांव लोकसभा के चुनाव का जब इतिहास देखेंगे तो जब भी वहाँ पे लड़ी है bjp और बसपा ही लड़ी है। समाजवादी पार्टी हमेशा वहाँ पे लड़ाई से बाहर रही, तीसरे नंबर पे रही है कभी भी। और बांसगांव विधानसभा तो पहले हमेशा BSP जीतती भी रही है। तो इसलिए जो लड़ाई है ना बांसगांव लोकसभा का, ये सीधी लड़ाई BSP और bjp के बीच में होगी। और जो कांग्रेस अलायंस, जो इंडिया अलायंस का जो प्रत्याशी है और जो इंडिया अलायंस भूमिका रच रही है, इंडिया अलायंस कहीं रहेगी नहीं लड़ाई में बांसगांव में।
इतना दावा के साथ क्यों कह रहे हैं?
इसलिए दावा कर रहे हैं कि bjp का जो सांसद है वो पिछले तीन बार का सांसद है और जनता के हित में सदन के अंदर उसका खड़ा होने का कोई इतिहास नहीं है। जो जनता के हित में जन मुद्दों पे कोई बात करे और जनता, गरीब जनता के बीच में जाए, उसका ऐसा कुछ भी नहीं इतिहास है। विरासत उसकी ताकत है और जो कुछ भी है वो bjp पार्टी के नाम पे जो भी वो लोग लोगों को गुमराह कर ले जाए। और रही बात जो समाजवादी पार्टी या कांग्रेस पार्टी का जो अलायंस है, उनका भी जो प्रत्याशी है, ये सब मौसमी लोग हैं, जैसे सीजन वाले लोग हैं। मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से ये दावे के साथ कहता हूँ कि आप बांसगांव लोकसभा में जाइए और जो कांग्रेस अलायंस का प्रत्याशी है आज के डेट में पूर्व मंत्री रहे हैं सदल प्रसाद, और जनता से पूछिए कि उनका घर कहाँ है, वो रहते कहाँ हैं। और पिछले चार सालों में लगभग पाँच साल बीतने जा रहा है, इन पाँच सालों में चार साल नौ महीना ये लोग गायब रहते हैं और सीजन में आते हैं। जब तीन महीना इनका सीजन आता है तो ये सीजन में जैसे मेढक की तरह, जैसे बरसात में मेढक आते हैं, वैसे मेढक टाइप के लोग आते हैं, बहरूपिया टाइप के लोग आते हैं और हाथ जोड़ने लगते हैं, घूमने लगते हैं। तो जो इंडिया अलायंस का प्रत्याशी है वो तो सबसे बड़ा बहरूपिया है, उसका चार साल नौ महीना पता नहीं रहता है और आखिर तीन महीने में आता है जनता को मूर्ख बनाने, जनता को बेवकूफ़ बनाने। तो पहले तो जनता बेवकूफ़ नहीं है, जनता बहुत समझदार है। और जो bjp का प्रत्याशी है, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, आप कभी देख लीजिएगा, वो गांव में आम जनता के बीच में जा ही नहीं सकता। जैसे गांव में जाएगा वैसे गांव के लोग उनको दौड़ा लेते हैं, उनको भगा देते हैं। और bjp का प्रत्याशी तो कठपुतली है, वो नेतृत्व और लीडरशिप उसके अंदर नहीं है। अगर नेतृत्व होता, लीडरशिप होता, तो आप ये सोचिए, खुद वो सांसद रहा है और यहीं गोरखपुर में चूँकि ये तीन बार का सांसद है और विवादित ज़मीनों को खरीदने का इसका पूरा एक इतिहास बन चुका है। यहाँ पे विवादित ज़मीनें खरीदना, ज़मीनों पे कब्जा करना। और आप देख रहे हैं कि इनका पहली बार हलफनामा आप देखेंगे, जो एफिडेविट लगाते हैं कि इनकी आय कितनी थी, सैकड़ों गुना आय बढ़ गई है। तो अभी पैनेसिया पे कब्जा करने गए थे, वहाँ के लोगों ने उनको गाली देते हुए, जो वर्तमान bjp का सांसद है, गाली देते हुए दौड़ाया था, भगाया था, मारने के लिए पकड़ने वाले थे लेकिन भाग गए। और बाद के दिनों में bjp का सांसद ये कहते हुए अखबारों में बयान आया था, मैंने अपने पास नहीं कह रहा हूँ, कि मैं दलित हूँ इसलिए मेरा एफआईआर नहीं लिखा जा रहा है। आप सोचो कि जो सांसद है वो खुद रो रहा है, वो अपनी सुरक्षा नहीं कर पा रहा है, तो जनता की बात क्या करेगा। और ये बात अब पर्दा उठ चुका है, अब इन लोगों का ड्रामा, इन लोगों का नाटक, तो bjp का जो प्रत्याशी है वो एक तरह से कहिए कि वो भूमाफिया है, वो माफियाओं को संरक्षण देने वाला आदमी है, गुंडा अपराधियों के बीच में रहने वाला, उनके साथ में रहने वाला। और जो कांग्रेस का प्रत्याशी है वो तो बिल्कुल सीजनल, जैसे गांव में बोलते हैं कि एक गोपाला पीला वाला मेढक होते हैं ना, गोपाला जब बरसात आती है तो वो मेढक निकलते हैं, तो ये तो वो गोपाला वाला मेढक है जो चार साल नौ महीना गायब रहते हैं और आखिरी तीन महीने में ये लोग आते हैं और कहते हैं हम आपके रहनुमा बनेंगे। श्रवण कुमार निराला सीजनल वर्कर नहीं है, परमानेंट वर्कर है और हर दिन हम जनता के बीच में रहते हैं। पिछला मेरा संघर्ष का इतिहास भी आप देख सकते हैं।
बिल्कुल, चुनाव है तो सभी अपनी अपनी खासियत और खूबियां गिनाते हैं, जनता को चाहे भ्रमित करने के लिए या जनता को लुभाने के लिए या जनता को अपने पक्ष में करने के लिए।
जी जी।
फिलहाल ये तो चुनाव है। अच्छा, अगर बात कहें बसपा के ग्राफ की, बसपा की जो सुप्रीमो है mayawati जी, अक्सर उनके ऊपर ये आरोप लगता है कि वो अपने कैंडिडेट हों चाहे अपने कोई भी वक्तव्य हो, स्पीच हो, बहुत बाद में देते हैं।
जी।
ऐसा लगता है कि वो इरेलीवेंट हो जाता है।
देखिए क्या है कि जो बसपा है वो विचारों की पार्टी है, जो बसपा है वो कैडर की पार्टी है। बसपा उन पार्टियों की तरह से नहीं है जो आ, बिना मतलब रोज गलत बयानबाजी करते हैं, बिना सूझबूझ के बयानबाजी करते हैं, जैसे समाजवादी पार्टी के लोग, जैसे कांग्रेस के लोग, जैसे bjp के लोग। ऐसा बहुजन समाज पार्टी नहीं है। और बहुजन समाज पार्टी वैचारिक धरा धरातल पर, और बहुजन समाज पार्टी का जो बेस मतदाता है वो सिर्फ बहुजन समाज पार्टी के साथ खड़ा रहता है और विचारों से मजबूत है। इसलिए BSP को सत्ता के ऊपर हमला करना होता है तो अपने समय का इंतजार करती है BSP. आपने देखा कि ये वही BSP है, वो यही BSP, वो यही यही माननीय बहन जी हैं जिन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार एक वोट से गिराया था और बहुत साइलेंट मोड में जाके गिरा दिया था, कोई समझ नहीं पाया कि क्या हो रहा है। तो सरकार अगर जन विरोधी काम कर रहा है तो सरकार को सबक सिखाना भी बहुजन समाज पार्टी बहुत अच्छे से जानती है।
क्या मुद्दे रहेंगे इस बार अगर संसदीय क्षेत्र की बात करें तो कहीं ना कहीं जनता के लिए कुछ आपने सोचा होगा कि मैं इस इस बुनियाद पे या इस मुद्दों को लेकर के जनता के बीच में जाऊंगा।
मुद्दे की बात करिए तो आ, सही मायने में मुद्दे ही मुद्दे हैं। ये जो सरकार है वो संविधान विरोधी है, ये जो सरकार bjp की है वो जन विरोधी काम कर रही है। आप देख रहे हैं कि लगातार अभी पिछले दिनों हम लोगों ने आंदोलन चलाया ज़मीन के सवाल पर। ज़मीन के सवाल पर इस देश के अंदर ये पहला आंदोलन इस तरह से हम लोगों ने खड़ा किया, जबकि ये मेरा आंदोलन नहीं, मान्यवर कांशीराम साहब का दिया हुआ नारा, जो ज़मीन सरकारी है वो ज़मीन हमारी है, उसी बात को हमने आगे बढ़ाने की कोशिश की। अगर श्रवण कुमार निराला सांसद बनते हैं तो सदन के अंदर हम खड़ा होकर के इस देश के हर गरीब, दलित, पिछड़े, भूमिहीनों को एक एकड़ ज़मीन दिलाने के लिए हम संघर्ष करेंगे और सरकार को देना पड़ेगा। दूसरे जो बेरोजगार नौजवान हैं, उत्तर प्रदेश के अंदर छः लाख नौकरियां, सरकारी नौकरियां खाली हैं और सरकार नौकरियां भर नहीं रही हैं, और सरकार रोजगार के नाम पे आउटसोर्सिंग करके जो पढ़े लिखे ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट नौजवान हैं, युवा हैं, उनको सरकार क्या कर रही है, छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, जिनको जिनके माँ बाप ने एक सपना लेकर के उनको पढ़ाया था कि बेटा हमारा पढ़ेगा तो आगे अच्छी नौकरी में जाएगा तो हमारे परिवार का जीवन सम्मानजनक हो, हो जाएगा। आप सोचिए जो बच्चा, जो नौजवान जो बीटेक, एमटेक या बीए, एमए करके इतनी मेहनत करके पढ़ाई करता है, आज उसको पाँच हज़ार, छः हज़ार पे लेके सरकार खड़ा कर दी है, मतलब उसकी प्रतिभा का शोषण हो रहा है।
मेरा ख्याल है कि आप, मुझे लगता है कि आप निजीकरण की तरफ जोर दे रहे हैं।
तो निजीकरण के खिलाफ हैं हम लोग। हम लोग ये चाहते हैं कि सरकार अस्थाई और सरकारी नौकरी बेरोजगार नौजवानों को दे। उसके साथ साथ जो मजदूरों का शोषण इस देश के अंदर हो रहा, आप सोचिए कि ये सरकार है लगातार, मतलब पिछले 10-15 साल पहले जो मजदूरों की मजदूरी निर्धारित कर गई वो हो गई, आज भी सरकार उसी पे काम कर रही है। मनरेगा की मजदूरी 245 रुपया, 100 दिन की रोजगार की गारंटी, कुल मिला के एक साल में आप मुश्किल से बीस बाईस हज़ार रुपया एक परिवार को मिल पाता है। अगर एक महीने में किसी भी परिवार को, कौन सा ऐसा परिवार है जो दो हज़ार तीन हज़ार में जी खा लेगा? तो ये सरकार अनैतिक सरकार है, संवेदनहीन सरकार है, जो गरीब जनता के बारे में नहीं सोच रही है। श्रवण कुमार निराला अगर सांसद होंगे तो उन मनरेगा मजदूरों के लिए ये हम डिमांड उठाएंगे और ये सरकार को मजबूर करेंगे कि उन मनरेगा मजदूरों की मजदूरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन एक हज़ार रुपया होना चाहिए और रोजगार की गारंटी सौ दिन नहीं, वो दो सौ दिन होना चाहिए। कम से कम एक परिवार को दो लाख रुपया एक साल में मिलना ही चाहिए, तब उस परिवार का जीवन यापन सही और सम्मानजनक तरीके से हो पाएगा।
भाजपा कह रही है कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, क्योंकि हमने देश को अमृतकाल में ला दिया है, आज हम अमृत उत्सव मना रहे हैं। इसके अतिरिक्त 80 करोड़ लोगों को हम राशन दे रहे हैं मुफ्त में, उनका आयुष्मान कार्ड बनवा दिया।
भाजपा भाजपा लोगों को भिखारी बनाना चाहती है, भाजपा लोगों को अधिकार नहीं देना चाहती है। ये जो कह रहे हैं कि हम 80 करोड़ लोगों को हम राशन दे रहे हैं, मतलब 80 करोड़ लोग जीवन के लिए संघर्ष कर रहे हैं इस, इस भारत के अंदर। उन 80 करोड़ लोगों को उठाने के लिए सरकार क्या कर रही है? उन 80 करोड़ लोगों को भिखारी बना रही है। उनको उनका अधिकार दे देती, उनको ज़मीन दे देती, उनको रोजगार देती, उनको महंगाई से मुक्त कर देती, उनकी मजदूरी बढ़ा देती, तब तो वो सही मायने में खड़ा हो पाते। लेकिन ये सरकार जानबूझ के साजिश कर रही है कि लोगों को मरने भी नहीं देंगे, लेकिन लोग सांस लेंगे तो उसमें याद करेंगे कि हम bjp की सरकार के दिए हुए सांस पर जिंदा हैं, उनकी कृपा पे जिंदा हैं। ये सरकार मेहरबानी बरसाने चाहती है और मेहरबानी बना बरसा करके और ये कोशिश करे कि लोग हमारे एहसानों तले दबे रहे, लोग लाचार रहे, लोग गरीब रहे, लोग कमज़ोर रहे। ये सरकार इस देश की जनता को गरीब, मजबूर, लाचार बनाना चाहती है।
यानी प्रधानमंत्री का जो वक्तव्य था कि हम आत्मनिर्भर के बने, जनता सरकारी नौकरियों के पीछे न भागे बल्कि आत्मनिर्भर बने, इससे आप लग रहा है कि संतुष्ट नहीं है।
जैसे सरकार तो हमेशा जुमलेबाजी कर रही है, सरकार लोगों को जीवन ही नहीं दे रही है। सरकारी नौकरी नहीं तो तुम प्राइवेट ही क्या दे दे रहे हो? कौन सा उनको आप अभी ये तमाम ये मुद्रा लोन उन चलाए थे, आप खुद सर्वे करिए कि किसको मुद्रा लोन मिला है। जो लोग ऑलरेडी रोजगार कर रहे हैं, बैंक वाले फॉर्मेलिटी पूरा किए, उनको ज़बरदस्ती बुला कर कहें भाई पाँच हज़ार ले लीजिए, कम से कम हमारी संख्या कंप्लीट हो जाएगी कि हमारे ब्रांच से इतने लोगों को लोन दिया गया है। जिनको लोन की ज़रूरत नहीं है उनको लोन दिया गया। जो नौजवान बेरोजगार जो कुछ करना चाहता था वो बैंक का चक्कर लगाते लगाते उसके चप्पल टूट गए। भाई साहब किसी को रोजगार नहीं मिला। तो ये सरकार सरकारी नौकरी नहीं दे रही है, ये सरकार उनको सही मायने में कुछ रोजी रोटी रोजगार करने के लिए कोई साधन संसाधन भी नहीं दे रही है।
इसलिए ये सरकार तो दमन कर रही है इस देश की जनता को।
आपकी पूरी बातों को सुनकर क्या मुझे आदम गोंडवी का एक शेर याद आ रहा है, जब उन्होंने कहा था कि तेरी फाइलों में गाँवों का मौसम गुलाबी है, ये वादे झूठे दावे किताबी हैं। क्या ऐसा है क्या?
एकदम सही बात है। वो महान कवि हैं, उन्होंने जो बात कही वो यही बात है कि फाइलों में चमक रहा देश, टीवी चैनलों में देश चमक रहा है, अखबार के विज्ञापनों में देश चमक रहा है, लेकिन गांव में देश रो रहा है, कराह रहा है। गरीब जनता दर्द से कराह रही है और उसको वो एक जून की रोटी के लिए और सम्मानजनक जीवन के लिए वो बहुत संघर्ष कर रहे हैं, उनके पास कुछ है नहीं और ये सरकार ने उनको बिल्कुल चूस लिया, जोंक की तरह चूस लिया है। गरीब जनता कराह रही है, कोई सुनने वाला नहीं है।
अंतिम तौर पे क्या कहेंगे अपने बांसगांव वासियों के?
हम आग्रह करेंगे कि लोग संघर्ष का साथ दें। श्रवण कुमार निराला सीजनल लीडर नहीं है, श्रवण कुमार निराला सीजनल कार्यकर्ता नहीं है, श्रवण कुमार निराला परमानेंट कार्यकर्ता है। हम हम पाँच साल लगातार जनता के बीच में, बीस पच्चीस साल पच्चीस साल के ऊपर हमारी सार्वजनिक जीवन हो गया और हर दिन हम जनता के बीच में रहते हैं। इसलिए लोग बहरूपियों, जो बहरूपिया bjp के जो प्रत्याशी हैं, जो कांग्रेस अलायंस के प्रत्याशी हैं, ये बहरूपिया लोग हैं, सीजनल लोग हैं और ये बरसाती मेढक लोग हैं। इनसे लोग सावधान रहें और यदि श्रवण कुमार निराला का लोग साथ देते हैं, श्रवण कुमार निराला का लोग मदद करते हैं, अगर श्रवण कुमार निराला सांसद बनते हैं तो निश्चित तौर पे हम ज़मीन का भी सवाल सॉल्व करेंगे, हम रोजगार का भी सवाल सॉल्व करेंगे, हम महंगाई भी दूर करेंगे। और एक बात और आपको महत्वपूर्ण बता दूं कि देश के अंदर, जेलों के अंदर 80 परसेंट गरीब, दलित, पिछड़े, कमज़ोर वर्ग के लोग मामूली अपराधों में, कोई अपराध नहीं किया, कोई गरीब आदमी मजबूरी में ट्रेन में बिना टिकट में चला गया तो वो जेल चला गया, वकील के पास, वकील को देने के लिए उसके पास पैसा नहीं है, वो जेल में ऐसे बहुत सारे लोग बंद हैं। आपस में गांव में कुछ कहा सुनी हो गई, जेल में बंद है, वकील को पैसा देने के लिए, जमानत कराने के लिए पैसा नहीं है, ऐसे लोग जेलों में बंद हैं। अगर श्रवण कुमार निराला सांसद बनेंगे तो ऐसे अस्सी परसेंट लोगों को जेल से बिना शर्त बाहर निकालने की भी हम लड़ाई लड़ेंगे।
चलिए, चैनल से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर आपको। जय भीम।
ये रहा हमारे साथ श्रवण कुमार निराला। इन्होंने एक बात कही है सीजनल कार्यकर्ता से और दूसरा जो है कि परमानेंट कार्यकर्ता। जनता का इस पर कितना असर होता है, जनता इनकी बातों से कितना सहमत होती है, यह तो चुनाव की जो परिणाम है वह तय करेगा। किंतु इतना ज़रूर है कि निश्चित तौर पर इस तरह के नेताओं को जो संघर्ष से हैं, जो ज़मीन से जुड़े हुए हैं, क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले इसी गोरखपुर शहर में इन्होंने ज़मीन, एक एक एकड़ ज़मीन दिलाने के लिए बात कही थी और उस पर पूरे शहर को घेरने का काम किया था। आपको खबर कैसी लगी इस पर अपनी राय ज़रूर दें। धन्यवाद।